हाय एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल डिफरेंट तरीके के मोदक जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। देखकर कोई भी नहीं बता सकता कि आपने घर में बनाए हैं। इसे हम बनाएंगे बिना सूजी, बिना आटा, बिना मावा, बिना मिल्क पाउडर, बिना कंडेंस मिल्क के। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। सौ रुपये में दो किलो बन जाएंगे, इतने सस्ते हैं, बनाना बहुत ही आसान है। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। और आज मैं फिर से एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लाई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले ली है ढाई सौ ग्राम चना दाल, जिसे मैंने रात भर भिगो कर रख दिया था। अब मैंने इसका पानी निकाल लिया है और इसे अच्छे से धो लिया है। अब मैं इसे मिक्सी में ग्राइंड करूँगी। इसे हमें मोटा मोटा ही पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो इस तरह से पूरा नहीं भरेंगे, दो या तीन बार में इसे पीसेंगे। तो अब मैं इसे पीस कर आपको दिखाती हूँ कि कैसा पीसना है आपको। तो बहुत ही कम पानी डालिएगा, ज़्यादा पानी मत डालिएगा, ज़्यादा गीला नहीं करना है, सूखा ही पीसना है आपको। तो इस तरह से बिल्कुल गाढ़ा पेस्ट सा आपको तैयार करना है और ये दानेदार है, बिल्कुल बारीक नहीं करना आपको। तो पानी जितना कम हो उतना कम पानी यूज़ करिएगा। तो इस तरह से हमारा ये दाल का जो मिक्सचर है वो तैयार हो गया है। अब इसे हमें फ्राई करना है, जैसे हम पकोड़े फ्राई करते हैं इस तरह से हाथ में लेके कढ़ाई में डालते जाएंगे और इसे हमें फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो यहाँ पे जो मैं तेल यूज़ कर रही हूँ ये है Disano का extra light olive oil, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि इससे आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल नहीं बढ़ेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लाइट है और ऑलिव ऑयल हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो इसे मैंने कढ़ाई में डाल लिया है और तेल को मैंने मीडियम हॉट कर लिया है। अब मैं इस तरह से हाथ में मिक्सचर लूँगी और थोड़ा-थोड़ा करके जिस तरह से हम पकौड़े डालते हैं इस तरह से ये मिक्सचर डालते जाएंगे। गैस को यहाँ पे तेज़ नहीं रखना है, नहीं तो ये ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा, इसलिए मैंने गैस को यहाँ पे मीडियम पे रखा है। और इसे हमें देर तक पकाना है जब तक कि अंदर से अच्छे से ना पक जाए और ऊपर से हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। तो यहाँ पे देखिए इसका कलर हल्का सा चेंज हो गया है, हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ और ये अंदर से अच्छे से पक चुका है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, अंदर से कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो इस तरह से मैं सारे जो पकौड़े हैं वो तैयार कर लूँगी। तो इस तरह से बाकी भी तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने जितने भी ये दाल के पकौड़े हैं ये मैंने तैयार कर लिए हैं।
तो ये देखिए हल्का हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है आपको। जिस तरह से पकौड़े बनाते हैं उस तरीके से मत करिएगा। जैसे हल्का सा कलर इसका गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो जाए बस आपको वहीं पे रोक देना है। अब मैं इसके छोटे छोटे टुकड़े करूँगी इस तरह से और इसे मिक्सी में ग्राइंड करूँगी। अगर साबुत करेंगे तो ग्राइंड नहीं होगा, बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए और मिक्सी में पीस लीजिए। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से पीसना है, क्योंकि ये बहुत ही आसानी से नहीं पिसता है, थोड़ा सा आपको इसमें मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसे हमें पल्स दे दे के पीसना है, रोक रोक कर पीसना है। एकदम से पीसेंगे तो नहीं पीसेगा। थोड़ा सा या तो मिक्सी के जार को हिला दीजिए, एक बार मिक्स कर दीजिए और फिर पीसिए। तो थोड़ा थोड़ा ग्राइंड करना पड़ेगा, एक साथ नहीं पीसेगा। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने इसे मोटा मोटा पीस लिया है, बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं करना है। ये देखिए इस तरह से पीस लिया है। तो यहाँ पे ये जितने भी दाल के पकौड़े हमने बनाए थे वो सारे हमने पीस के पाउडर तैयार कर लिया है। अब मैं चाशनी तैयार करूँगी, उसके लिए मैं यहाँ पे डेढ़ कप चीनी ले रही हूँ, जो अंदाजे से अगर मैं बताऊँ आपको तो तीन साढ़े तीन सौ ग्राम के करीब ये चीनी है। और अब इसमें मैं डालूँगी इसका आधा पानी, यानी कि अगर मैंने डेढ़ कप चीनी ली है तो थ्री फोर्थ कप मैं पानी ऐड करूँगी और इसे हम पका लेंगे जब तक कि चीनी अच्छे से घुल ना जाए। हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं चाहिए। और गैस को यहाँ पे लो पे रखा है मैंने। ये देखिए चीनी अच्छे से घुल चुकी है, बीच बीच में मैं इसे चलाती रही थी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ इलायची के दाने। आप इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब मैं इसमें कलर के लिए डाल रही हूँ ऑरेंज रेड फूड कलर, जो कि टोटली ऑप्शनल है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डालें, पर मैंने इसलिए कलर के लिए डाला है ताकि देखने में अच्छा लगे और किसी को ये ना पता चले कि हमने घर में बनाया है। तो एक चुटकी मैंने डाला है और इसके अंदर अब मैं ये पाउडर ऐड कर दूँगी, जो हमने दाल का पाउडर तैयार करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे। तो चीनी की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। जो मैंने डाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। जो दाल है वो अच्छे से पूरी चाशनी को अब्जॉर्ब कर लेगी। तो गैस को मैंने यहाँ पे अभी लो मीडियम पे कर दिया है। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, पर इसका जो कलर है वो मुझे थोड़ा सा लाइट लग रहा है। मैं इसमें थोड़ा सा और कलर ऐड करूँगी। तो मैंने जो पाउडर वाला कलर था उसे थोड़ा सा पानी में घोल लिया है, क्योंकि अब वो मिक्स नहीं होगा, इसलिए मैंने उसे पानी में घोल कर फिर डाला है। तो ये आपके ऊपर है, अगर आप येलो कलर डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं, या फिर नहीं भी डालना चाहते तो ना डालें। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ खरबूजे के बीज, क्योंकि हम यहाँ पे बहुत सस्ती मिठाई बनाने वाले हैं, तो जो खरबूजे के बीज होते हैं वो काफ़ी सस्ते आते हैं, तो आप ये ऐड कर सकते हैं। पर अगर आप इसे और टेस्टी बनाना चाहते हैं तो आप इसमें काजू बादाम भी ऐड कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है कि आप इसमें ये क्या ऐड करना चाहते हैं। तो जिस तरीके से मैं बना रही हूँ इस तरीके से ये जो मिठाई है वो सौ रुपये में दो किलो बन जाती है।
तो यहाँ पे मैंने इसे ठंडा कर लिया है और ये मोदक मोल्ड लिया है जो कि आपको किसी भी बर्तन की दुकान पे ईज़िली मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो इसका ऑनलाइन लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं। तो इस तरह के मोल्ड आपको मिल जाते हैं और इसे पहले मैं ग्रीस कर लूँगी, थोड़ा सा घी लगा लूँगी। आप यहाँ पे तेल या घी कुछ भी लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, जो मोदक हैं वो बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। तो इसे मैं बंद कर देती हूँ और बंद करने के बाद हम क्या करेंगे, इसके अंदर मिक्सचर भरेंगे। तो मिक्सचर यहाँ पे गुनगुना है, बहुत ठंडा भी नहीं करना आपको, गुनगुने में ही इसे भरना है। तो इस तरह से मैं दबा दबा कर अच्छे से भरूंगी, नहीं तो फिर मोदक की शेप अच्छी नहीं आएगी, इसलिए अच्छे से दबा दबा कर मोदक को भरें। ये देखिए एक्स्ट्रा जो है वो मैं हटा देती हूँ और आपको खोल के दिखाती हूँ कितने अच्छा मोदक तैयार हुआ है। तो पिन लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है बार बार, आप चाहे तो वैसे भी बना सकते हैं। तो इसे मैं खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा मोदक तैयार हुआ है, किसी को पता भी नहीं चलेगा आपने इसे कैसे बनाया। खाने में बहुत टेस्टी है, बिल्कुल आपको जो मोती चूर के लड्डू होते हैं वैसा टेस्ट आने वाला है और कोई भी नहीं बता सकता कि आप इसे, आपने इसे घर पे बनाया है, मार्केट से ख़रीद कर नहीं लाए हैं। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, लग रहा है ना। तो इस तरीके से हम सारे मोदक तैयार कर लेंगे। तो ये हमारे मोदक इतने सारे तैयार हो गए हैं। तो इस मोदक को बनाने में मुझे साठ सत्तर रुपये से ज़्यादा खर्चा नहीं आया और ये डेढ़ किलो के करीब मोदक हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। अभी ये बिल्कुल सिंपल है, आप चाहे तो इसे डेकोरेट कर सकते हैं, इस पर सिल्वर फॉयल लगा सकते हैं, चांदी का वर्क, या फिर इसे ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है। मैं इसे थोड़ा सा पिस्ता से डेकोरेट कर देती हूँ। या छः सात पिस्ता लिए मैंने और मैंने इसे स्लाइस कर लिया था, पतले पतले स्लाइस में काट लिया था पिस्ता को और इसे मैं हल्का हल्का सा इसे डेकोरेट कर दूँगी। तो लग रहे हैं ना सुंदर, बिल्कुल हलवाई जैसे, किसी को पता ही नहीं चलेगा आपने इसे कैसे बनाया। और इतने सस्ते कि आपको मार्केट में मिलेंगे ही नहीं, इतने सस्ते, मेरी गारंटी है। इतने सस्ते मोदक को कोई बेचता ही नहीं है मार्केट में, इतने सस्ते मिलने वाले नहीं है। तो इसे ट्राई कीजिएगा और मुझे लिख के बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें।